नमस्कार। 8 मार्च हम हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। दोस्तों, आज हम इस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं कि इनोवेशन और डिजिटल टेक्नोलॉजी, इसका जेंडर इक्वलिटी पर कितना महत्वपूर्ण रोल है, क्या इफ़ेक्ट है, और इसके लिए हम विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए लोग, चाहे वो रंगमंच से हो, सिनेमा से हो, कुकिंग से हो, टेक्नोलॉजी से हो, उच्च पद पर आसीन महिला अधिकारी हों, इनसे आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। तो चलिए हम मिलते हैं।
दर्शकों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में हमने शहर की कुछ महिलाओं से मुलाकात की और उनके विचार जानने चाहे। आइए आप सभी से उन विचारों को साझा करते हैं।
इंडिया बहुत बहुत अच्छी जगह पे अभी जा रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में ना यहाँ पे आ, मुझे ए, एकदम ऐसा लगता है कि हार्डली ही फील होगा कि यहाँ पे इक्वालिटी नहीं है क्योंकि आजकल की अगर हमने मेल्स भी देखेंगे वो भी फीमेल्स को इतना आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं कि this equality will like be a normal to us. We will be not talking anymore about the equality because equality is just a normal thing. It should be, it is a normal resource for everyone.
Gender equality का रोल तो आज के डेट पे हर फील्ड में है और जो आर्ट की फील्ड है उसमें देखिए पुराने ज़माने में क्या था कि आर्ट में हम आर्ट एंड क्राफ्ट में हम लड़कियों को ही भेजते थे। लड़कियाँ घर पे रहती थी, रंगोली बनाती थी, पेंटिंग बनाती थी, घड़े वगैरह पॉटरीज पेंट करती थी, ये सब आर्ट का फॉर्म था और लड़कों को बेसिकली हम बाहर काम करने भेजते थे। लेकिन आज वो चीज़ नहीं है। आज जो एक सोशल मीडिया है, टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हो गई है, इससे हम देश विदेश की सारी खबरें, देश विदेश के आर्टिस्ट के बारे में हम जानते हैं। तो हम जानते हैं कि दूसरे देशों में आर्ट के फील्ड में जेंडर इक्वालिटी है, वहाँ जितनी लड़कियाँ इन्वॉल्व्ड हैं उतने ही लड़के भी इन्वॉल्व्ड हैं। तो वो चीज़ अब हमारे इंडिया में भी आ गया है।
मेडिसिन में सबसे पहले सबसे कॉमन चीज़ जो हम देखते हैं, नोटिस करते हैं, वो एमबीबीएस की शुरुआत से ही हो जाता है कि लड़के गाइनी ऑप्स की फ़ील्ड को बिल्कुल अवॉइड करना चाहते हैं, जो कि पहले था, अब थोड़े बहुत अवेयरनेस हो गया है, उनकी इंटरेस्ट बढ़ गया है लड़कों का भी इस फील्ड में।
ओके। हम्म। अच्छा, आप कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी का इम्पैक्ट पड़ा है क्योंकि लड़कों ने टेक्नोलॉजी के थ्रू ये जाना कि भाई gynaec is not a field की जिसमें वो जा नहीं सकते हैं, तो वो अवेयरनेस उनमें आई है।
हाँ, ये बिल्कुल आई है।
जी।
इसके अलावा जो जनरल पॉपुलेशन के लोग हैं, जो आम लोग हैं, उनमें भी अ, पहले बहुत
जी, जी, जी। एक कॉन्शियसनेस रहती थी।
कॉन्शियसनेस थी, जो कि अब धीरे-धीरे करके दूर हो रही है, क्योंकि अब पहले क्या था, कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको सिर्फ डॉक्टर से जाके ही पूछना है कि ये प्रॉब्लम क्या है।
हाँ, हाँ। जी, बिल्कुल। हाँ।
अब क्या है, कोई प्रॉब्लम आती है तो लड़के या लड़कियां जो भी पहले उसको इंटरनेट पे सर्च करते हैं, उनको आजकल सोशल मीडिया पे इतने कंटेंट्स हैं जो कि वो देखते हैं और उसके बारे में अवेयर होते हैं।
जी।
तो अगर उन उनको लगता है कि उनमें वो जो प्रॉब्लम्स उन्होंने देखी हैं या जो आ, उनको लगता है शायद उनके अंदर हैं, तो अब उनको उसके लिए अवेयर हो गए हैं, तो अब वो जाएंगे डॉक्टर के पास कि हाँ मेरे को ये प्रॉब्लम है।
जी, बिल्कुल। जी। जी।
अब उसके लिए इस वजह से बहुत एडवांसमेंट भी आ रही है।
राइट।
मेरे हिसाब से जो जेंडर इक्वलिटी है, जेंडर इक्वलिटी का it is not a fundamental right है ना, बट इसका मतलब ये होता है कि जो to utilize all the resources and opportunities in equal way by all the without any gender gap.
जी। जी। ji. ओ या
और ये चीज़ अभी हमें कुछ रिपोर्ट है हमारे पास, एक कमेटी की रिपोर्ट है, World Economic Forums Global Gender Gap Report 2022 के हिसाब से जो आइसलैंड है वो अभी टॉप ट्वेंटी टॉप ट्वेंटी परसेंट में वो रैंक कर रहा है और उसको लास्ट ट्वेल्थ ईयर हो गई है।
जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा। ओके।
लास्ट ट्वेल्व ईयर से वो इसी रो में स्टैंड कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे नाइन्टी परसेंट वो जेंडर गैप अचीव कर चुके हैं।
ओके।
हम और इसके साथ ही मैं ये भी कहूँगी कि हम इंडिया में भी हम उस तरफ आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
ये तो बहुत सारी चीज़ों में तो हम इक्वलिटी अभी हम अचीव कर चुके हैं बहुत सारी जगह पे, बहुत कम जगह है क्योंकि गवर्नमेंट के इतने अच्छे प्लान्स आ गए हैं हमारे पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के प्लान्स हैं और इधर प्लान्स हैं कि उन्होंने रिजर्वेशन पॉलिसी और हर जगह देख के फीमेल को just to take forward, to take forward without giving any gender gap, वो प्रमोट कर रहे हैं।
जी, जी, जी। जी। जी, जी, जी। ji. जी, जी। जी, बिल्कुल।
तो इसलिए इंडिया भी इज़ नॉट वेरी फार, वो भी जल्दी अचीव कर लेगा।
अच्छा जी।
मैं तो जहाँ तक मेरा व्यू है, मैं सोचती हूँ जेंडर इक्वलिटी को ख़त्म करने में इनोवेशन और जो डिजिटल है, they are playing a very important role, very important role, क्योंकि आज हम इसके इसके कारण ही जो एजुकेशन, life, economic earning, their entertainment, सभी कुछ हम इसी से अचीव कर पा रहे हैं।
ji. ji. हाँ। ji. बिल्कुल, बिल्कुल।
देखिए उस समय जब कोविड नाइन्टीन के समय भी जब पूरा लॉकडाउन चलता था तो भी हम डिजिटल टेक्नोलॉजी के कारण ही हमने किसी की कोई भी चीज़ यहाँ इतना हेल्ड अप नहीं हो पाया।
जी। रुकी नहीं। जी, बिल्कुल।
लॉकडाउन के समय भी हम लोग हर चीज़ अपने पूरे लाइफ इंडिया में सर्वाइव कर पा रही थी और हम लोग सब बहुत अच्छे से, क्योंकि डिजिटल टेक्नोलॉजी उससे एक एजुकेशन जो हो रहा है, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, वो उसको एसेस कर लेता है।
जी। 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 बिल्कुल।
और जो इंटरेक्शन है, एक दूसरे से इंटरेक्शन भी हम डिजिटल टेक्नोलॉजी के थ्रू कर पाते हैं।
जी।
तो उससे क्या होता है कि हम अपनी आवाज़, we can अपनी आवाज़, अपने जो पार्टिसिपेशन है हम लोगों तक पहुंचा पाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
तो हमें सोसाइटी में एक उसके लिए प्लेस, जगह मिल जाती है।
जी, बिल्कुल।
तो ये इनोवेशन का ही है कि जो डिजिटल टेक्नोलॉजी के कारण ही हम सब जगह पहुंच पा रहे हैं।
बिल्कुल।
बैंकिंग देखिए, कोई भी काम आजकल बैंकिंग जो रुका हुआ नहीं है।
जी।
लोग जो अर्निंग्स कर रहे हैं, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, ई कॉमर्स आ गया है हमारे पास, तो घर बैठे लोग आजकल अपना ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
मुझे तो ऐसा नहीं लगता आजकल के, क्योंकि बहुत सारे एरिया में आप देखिए कि मेल और फीमेल इक्वली काम कर रहे हैं।
जी, बिल्कुल।
देखिए आजकल जो हमारे इतने कैटरिंग बिजनेसेस में, कैटरिंग बिजनेस सबसे पहले एक एग्जांपल है आजकल।
हाँ। जी।
पहले ऐसा एक परसेप्शन था कि सिर्फ लेडीज़ की ये मैन वुमेन एंड बॉयज़ में था कि सिर्फ लेडीज़ ही कुक कर सकती हैं, लेकिन आप आजकल अब देखिए बड़े बड़े कैटरर्स उसमें हैं, पूरे सभी जगह man involve, and I think it is necessary for them, क्योंकि आप कभी भी लाइफ में कहीं भी चले जाते हैं तो जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं जहाँ पर सिर्फ इनोवेशन टेक्नोलॉजी, वहाँ पे ऐसे जेंडर गैप नहीं होने के कारण a man for his survival he has to cook his food for his own.
हाँ। जी। बिल्कुल। जी। जी, बिल्कुल। जी।
Actually वैसे तो अभी ये बोला जाता है कि gender equality in sense of women empowerization के लिए है, परंतु ऐसा नहीं है, ये दोनों के लिए हो सकती है।
जी, जी, बिल्कुल।
मेल फील्ड मेल भी आ सकते हैं फीमेल फील्ड में, तब जेंडर इक्वलिटी मानी जाएगी। मोस्टली वेस्टर्न कंट्रीज़ में इसका कोई डिफरेंस रहता नहीं है। हमारे यहाँ भी हम बहुत आगे बढ़ गए हैं। पीछे जिन चीज़ों को पहले अपने को टैबू समझा जाता था कि यहाँ पर ये फील्ड में महिलाएं नहीं जा सकती, जैसे माइनिंग का फील्ड हुआ, मिलिट्री हुई, ये सारे में महिलाएं अब आने लग गई हैं। गवर्नमेंट ने सारी अपॉर्चुनिटीज़ खोल दी है। इसी तरह से जो फील्ड पहले महिलाओं की समझी जाती थी, पर्टिकुलरली किचन एंड बच्चों को ग्रो करना, इसमें भी आजकल मैं देखती हूँ कि काफ़ी पुरुष आते हैं।
जी। जी।
वो बहुत सारे जो हाउस वाइफ का जो कॉन्सेप्ट है, वो हाउस हस्बैंड के कॉन्सेप्ट भी मुझे अब दिखते हैं कि अगर महिलाओं को ज़्यादा ज़रूरी है या उनका ज़्यादा वो है इसमें
जी। तो आप बिल्कुल ये कहना चाह रहे हैं कि दोनों जो हैं मेल और फीमेल जो है वो इक्वली हर फील्ड में जो है आ रहे हैं और वो इंडिया में भी आपको दिख रहा है वैसे।
तो आते आने लग गए हैं। इंडिया में दिखने लग गया है ये।
जी, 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 बिल्कुल।
पर्टिकुलरली फीमेल फील्ड में मेल का आना थोड़ा आश्चर्य की बात थी।
जी।
मेल फील्ड में फीमेल के आने के लिए तो बहुत सारे लोग, बहुत से ऑर्गेनाइजेशन प्रयासरत थे, पर इस फील्ड में भी आने लग गए हैं अब।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल। तो मैडम जैसे आपने बोला कि जैसे किचन था और बहुत सारे ऐसे एरिया थे जो रिस्ट्रिक्टेड थे, तो क्या आप मानती हैं, because आप टेक्नोलॉजी से हैं, तो क्या आप मानती हैं कि डिजिटल टेक्नोलॉजी और जो इनोवेशंस आजकल डे टू डे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, वो जेंडर इक्वलिटी में भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं?
बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्लेयर कर प्ले कर रहे हैं, इसलिए मुझे लगता है क्योंकि उनको अब एक्सेस मिल गया है सभी इन्फॉर्मेशन का, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो।
जी। हम्म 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 ओके।
वो उसके उसको जाके वहाँ देखकर और समझ जाते हैं कि इस फील्ड में हम काम कर सकते हैं नहीं और एक्चुअली मेरा उस साइड में कोई रुझान है कि नहीं, तो उससे उनको ना डिसीजन लेने में सहायता मिलती है और अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
फीमेल भी देखती है कि हाँ भाई ऐसा नहीं है कि ये एकदम बाहर लोग क्या कहेंगे, ऐसा नहीं है, लोग कर रहे हैं इस तरह के काम। तो ये सारी <clears throat> चीज़ों के लिए हमारी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है और ये जो नए इंटरनेट और ये सब, ये बहुत सहायता कर रहे हैं।
पूरे देश में अभी आप बोल रहे हैं डिजिटल का ज़माना है और हमारी लड़कियाँ कोशिश भी कर रही हैं। आप इंजीनियरिंग कॉलेज और इसमें देख भी रहे हैं कि कंप्यूटर साइंस की पढ़ाई बहुत बच्चियाँ कर रही हैं और लड़कों से भी आगे निकल रही हैं, पर अभी उतनी तादाद में जो होनी चाहिए बराबर जो अनुपात में लड़की लड़के एक साथ मतलब इस एजुकेशन में बराबरी का वो अभी हम लोग थोड़ा पीछे हैं। पर पूरे देश में कोशिश चल रही है कि हमारी लड़कियों को एक अच्छी एजुकेशन, अच्छी कॉलेज मिले जिसमें वो हमारे लड़कों के बराबरी में आके खड़े हुए। बहुत जगह तो आ रहे हैं, बड़े बड़े महानगरों में देखिए ना, लड़कियाँ ऑफिस में ज़्यादा काम कर रही है कंप्यूटर। छोटे शहरों में भी, छोटी ऑफिसियों में भी, जिला स्तर के ब्लॉक स्तर में ज़्यादातर कंप्यूटर का काम हमारे यहाँ हमारी लड़कियाँ बच्चियाँ कर रही हैं। तो है थोड़ा तो पीछे है, फिर भी आप सब देख रहे होंगे कि आज जितने कंपटीशन टीशन है आपके स्कूल हैं कॉलेज में टॉप कौन लड़कियाँ ही कर रही हैं। हमारे लड़के पीछे हैं पर बड़ा जो उनके अनुपात है वो ज़रूर कम है, पर कंपटीशन में हमारी बेटियाँ ज़्यादा आगे हैं।
दोस्तों, हमारे साथ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की फैकल्टी, रिसर्चर्स और स्टूडेंट्स हैं जो हमारे विषय डिजिटल टेक्नोलॉजी और इनोवेशन जेंडर इक्वलिटी में कितना रोल प्ले कर रहे हैं, इस विषय पर अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं। तो चलिए जानते हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि डिजिटल टेक्नोलॉजी और इनोवेशन जो है वो किस तरह से रोल प्ले कर रहे हैं जेंडर इक्वलिटी में?
जी, जेंडर इक्वलिटी में जो टेक्नोलॉजीज़ हैं रिलेटेड टू बायोमेडिकल, इन्होंने एक बहुत बड़ा प्रे रोल प्ले किया है। पिछले दस वर्षों में देखा जाए काफ़ी विकसित हुई है टेक्नोलॉजी, जिससे इसको मैं रिलेट करना चाहूँगी हेल्थ केयर से और क्या कहते हैं स्पेशली महिलाओं से जुड़े जो रोग रोग होते हैं, जिनका पहला पहले जब टेक्नोलॉजी इतनी विकसित नहीं थी तब महिलाओं से जुड़े हुए जो रोग होते थे लाइक ब्रेस्ट कैंसर और यूट्रस कैंसर, इनका पता लगा पाना अर्ली स्टेज में काफ़ी मुश्किल हुआ करता था। तो जब तक ये स्टेजेस काफ़ी बढ़ जाती थी महिलाओं में, तब उनका इलाज शुरू होता था, तब उनको पता चलता था कि हम इससे ग्रसित हैं और फिर डॉक्टर उनका इलाज करना शुरू करते थे और तब तक उनका आखिरी स्टेज आता था और वो मृत्यु के दर पे पहुँच जाती थी। लेकिन जब से ये टेक्नोलॉजीज़ विकसित हुई हैं बायोमेडिकल और इनिशियल स्टेज में कई डिवाइसेस ऐसे विकसित हुए हैं जो उनका अर्ली स्टेज में पता लगा पता लगा लेते हैं। इससे महिलाओं को बहुत ही ज़्यादा हेल्प हुई है।
Biomedical point means health care point of view से तो टेक्नोलॉजी ने वुमेंस को बहुत एम्पावरमेंट प्रोवाइड किया ही है, बट साथ ही साथ मींस इन केस हम लोग देखते हैं तो मींस टेक्नोलॉजी ने वुमेन्स सेफ्टी को भी बहुत हद तक के एनहांस किया है। मींस uh, आप जहाँ कहीं भी हैं, आप अपने मींस आप उस एग्जैक्टली उस जगह के बारे में आपके घर में आप आपको आप जितनों को बताना चाहें आप एग्जैक्टली बता सकती हैं।
जेंडर इक्वालिटी है बहुत सी कंट्रीज़ में, पर मैं ऐसा नहीं बोल सकती कि जो जेंडर इक्वालिटी वो हमारी कंट्री में नहीं है।
जी बिल्कुल।
मतलब एक टाइम था जब थोड़ा सा दबाया जाता था फीमेल्स को, लेकिन आज की डेट में मुझे तो नहीं ऐसा लगता है कि इतना, बल्कि फीमेल्स को बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी मिली हैं, प्लस अपॉर्चुनिटीज़ के अलावा उनको बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं।
जी। जी जी। जी।
जैसे सपोज़ मैं अब अ, अ, मेरे लिए ये जो फील्ड है रिसर्च वाली, ये बहुत कन्वीनियंट लगती है मुझे।
हम्म।
अ, मुझे यहाँ पे अ, मतलब ट्रीटमेंट के वाइज़ अगर कहूँ तो हाँ, मुझे कहीं पे भी ऐसा नहीं लगता कि नहीं मुझे कोई स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहा है because I am a female.
Technology जो है वो हर किसी के लिए इरिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर टेक्नोलॉजी ने हर एक वर्ग के लिए अपनी अपनी भूमिका निभाई है।
जी। जी बिल्कुल।
आप चाहे महिलाओं की बात करें या पुरुषों की।
जी।
और जैसे हम मेडिकल फील्ड की बात कर रहे हैं तो जो डायग्नोसिस प्रोसेस महिलाओं के लिए बेनिफिशियल हुए हैं, उसी तरह से पुरुषों के लिए भी टेक्नोलॉजी ने अपना योगदान दिया है उनके भी अर्ली डिटेक्शन के लिए लाइक प्रोस्टेट कैंसर या जो भी उनके अंगों से रिलेटेड बीमारियाँ हैं उनके लिए भी टेक्नोलॉजी ने अपना बहुत ज़्यादा योगदान दिया है।
जी। हाँ।
सीमा जी, आप जैसे साहित्य के क्षेत्र में हैं तो हम जानना चाहेंगे कि टेक्नोलॉजी जो है साहित्य के क्षेत्र में किस तरह से हेल्पफुल हो पा रही है?
अ, देखा जाए तो अ, जो टेक्नोलॉजी है उसका असर महिलाओं पे बहुत ज़्यादा हुआ है, क्योंकि हम पहले थे अपनी बातों को दूसरे तक पहुँचा नहीं पाते थे। जब से हम हमको ये टेक्नोलॉजी, इंटरनेट और बहुत सारे जो सोशल मीडिया के जो मिले हैं हमको माध्यम, उससे हम अपनी बातों को दूसरे तक पहुँचा सकते हैं। हम क्या सोचते हैं नारियों के लिए, हम क्या कर सकते हैं, अपने घर में क्या कर रहे हैं, ये सब सारी चीज़ें हम अपनी रचनाओं को या हम जो कर रहे हैं समाज के लिए जो कर रहे हैं, वो पहले सीमित रहता था। लेकिन आजकल ये सोशल मीडिया और जो जितने हमको संचार माध्यम से मिला है जो हमको सहयोग, उसी के बल पे खासकर मैं अपना अनुभव बताना चाहूँगी कि मैं 20-25 वर्षों से अपना लेखन कार्य में थी, लेकिन वो केवल मेरा पत्रिकाओं तक ही सीमित था। लेकिन जब से मैंने ये इंटरनेट के माध्यम से और अपने ब्लॉग के माध्यम से यूट्यूब है या फिर व्हाट्सएप है, इन सभी चीज़ों के माध्यम से मैंने बहुत तरक्की की है और आज मैं इतने सारे संगोष्ठी में शामिल होती हूँ। अभी मैं दो अंतर्राष्ट्रीय नेपाल और मलेशिया में जाके साहित्यिक संगोष्ठी करके आई, तब मुझे अनुभव हुआ कि हम ये सब हमको आगे बढ़ाने में, महिलाओं को खासकर आगे बढ़ाने में सोशल मीडिया और ये जितने भी हमारे ये कहा जाए टेक्निकल, ये सभी चीज़ों ने बहुत ही सहयोग किया है। नारी हूँ मैं, बेटी जन्म लेकर इस दुनिया में आई हूँ, नारी हूँ मैं, बेटी जन्म लेकर इस दुनिया में आई हूँ, पहले पत्नी बनी फिर माता बनी जहाँ की, भले नारी हूँ मैं पर भले रूप मेरे अनेक हैं, और वात्सल्य स्नेह दया भाव आंचल में मेरे, वात्सल्य दया भाव आंचल में मेरे। और एक मेरी और पंक्तियाँ हैं कि ना पूछो कि मंजिल कहाँ है मेरी, ना पूछो मंजिल कहाँ है मेरी, अभी तो चलने का इरादा किया है, अभी तो चलने का इरादा किया है, ना हौसला हारूँगी मैं उम्र भर, ना हौसला हारूँगी मैं उम्र भर, ये किसी और से नहीं खुद से वादा किया है, खुद से वादा किया है।
हमारे साथ हैं पूनम घई और शोभा विश्वकर्मा। पूनम घई और शोभा जी, आपका स्वागत है हमारे शो में।
Thank you so much.
जी, तो जैसे कि पूनम जी हैं वो हाउसवाइफ हैं, लेकिन धीरे-धीरे वो अपना बिजनेस भी एस्टेब्लिश कर रही हैं। तो कैसे टेक्नोलॉजी ने उनको मदद की है, चलिए उनके ही उससे सुनते हैं।
हम्म। जैसे मेरे हस्बैंड को गए हुए चार साल हो गए। पहले तो मैं अकेली थी मगर यही मुझे बहुत हेल्प करी टेक्नोलॉजी। मतलब मेरी दो बेटियाँ हैं जो बाहर पढ़ती हैं, एक बेंगलोर और दूसरी वनस्थली जयपुर।
जी।
बड़ी वाली प्रोफेसर है और छोटी वाली एडवोकेट में है। तो यही मुझे हेल्प मिली इसी से और मैं आगे बढ़ी और अपना छोटा बिजनेस डाली हूँ आठ नौ दुकानों का जो रेंट पे चलती हैं।
शोभा जी, हम आपसे भी जानना चाहेंगे कि आपकी लाइफ में टेक्नोलॉजी का कैसा रोल रहा है?
मेरे में तो बहुत रहा है क्योंकि हम लोग क्लब वगैरह में या thank you service में बहुत रहे हैं सोशल वर्क में।
जी। ओके।
तो अभी फ्री हो गए हैं क्योंकि रिटायरमेंट हो गया है तो अब मैं ये टेक्नोलॉजी से कुछ घर बैठ के आप योगा सिखाना है या कुछ आपको सिलाई कढ़ाई करना है या कुछ आपको कुकिंग का है, बेकरी का है, एवरीथिंग आप जो है ना टेक्नोलॉजी से आप कर सकते हो।
जी। जी।
उसमें शिक्षा सब कुछ दे सकते हो।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लड़कियों को शिक्षित बनाना चाहिए। शिक्षा सबसे पहले ज़रूरी है, तभी वो लड़कियाँ जो है ना आगे काम कर सकती हैं हर फील्ड में।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
पढ़ाई सबसे पहले आपको, वही सबसे बड़ा उनका हथियार कह लो, अस्त्र कह लो, <laughs> वेपन कह लो, जो भी कह लो, वो हर हर फ़ील्ड में उनको आगे बढ़ाना चाहिए। टेक्नोलॉजी से कह के हम बिज़नेस भी कर सकते हैं, स्वावलंबी जो कुछ भी। तो आजकल गूगल पे सब कुछ है, आप सीख करके भी आप घर में बैठ के कुछ भी कर सकते हो बिज़नेस।
सारिका जी, हम जानना चाहेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस में आप आहार को लेकर हमारे दर्शकों को क्या कहेंगी?
जी, सबसे पहले तो सभी महिलाओं को मैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ देना चाहूँगी और जिस तरीके से वो कंधे से कंधे मिलाकर पुरुषों के साथ चल रही हैं, आगामी भविष्य में वो इसी तरीके से चलती रहेंगी। परंतु आहार को लेकर मैं उनको बिल्कुल एक सलाह देना चाहूँगी कि हमारी जितनी भी महिलाएँ हैं उनमें एनीमिया की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और विटामिन डी की कमी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखें, अपने आहार को आप अपनी नियमितता के साथ पर पालन करें, समय-समय पर उचित आहार लेते रहें, जंक फूड से बचें और एक प्रॉपर जब वो एक अच्छा आहार लेंगी तभी वो अपने परिवार की भी केयर कर सकती हैं और एक उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि एक आधार स्तंभ बनने के लिए बिल्कुल ज़रूरी है कि वो अच्छे तरीके से अपना रूटीन डाइट जो है वो रेगुलर फॉलो करें। जो उनके अंदर डेफिशिएंसीज आ रही हैं कम आहार लेने के कारण, उनको रिकवर करने का प्रयास करें।
हम सभी जानते हैं कि आठ मार्च को इंटरनेशनल वुमेंस डे मनाया जाता है और देखिए हर क्षेत्र में जब वो जनसंख्या का आधा हिस्सा हैं तो हर क्षेत्र में उनकी भागीदारी भी बराबर की होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। विज्ञान के क्षेत्र में भी महिलाएँ जो हैं वो काफ़ी आगे बढ़ी हैं और आगे बढ़ने के साथ साथ उनको बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए हर क्षेत्र में, चाहे वो अनुसंधान का क्षेत्र हो, कृषि का क्षेत्र हो, कोई भी क्षेत्र हो। तो जब वो पूरी जनसंख्या का आधा हिस्सा है तो हर हर क्षेत्र में उनको बराबर के हिस्से में आना पड़ेगा। हम सबकी ये होनी चाहिए, कोशिश होनी चाहिए कि उनको हम बराबरी पर लाकर खड़ा करें, तभी जो है एक देश जो है वो आगे विकासशील देश जो है वो विकसित देश में बन पाएगा।
मैडम, हम चाहेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर आप अपने विचार जो हैं हमारे दर्शकों के साथ प्लीज़ साझा कीजिए।
ये तो बहुत अच्छा मेरा एक सौभाग्य है कि इस पर मैं करना चाह मुझे मौका दिया आपने। तो अभी तो मैंने जहाँ तक मेरे नॉलेज में आया कि इसकी एक थीम बनी हुई है इंटरनेशनल वुमेंस डे 23 की, digital all innovation and technology for gender equality.
oh
तो ये तो थीम है और इस थीम पे बहुत अच्छा काम होना चाहिए। और इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी एक कमीशन है हमारे कंट्री में, कमीशन ऑन जो आ, काम करते, commission on the status of women C S W sixty seven बोलते हैं, वो सिक्सटी सेवन अभी ईयर हुआ उनका।
जी। ji. ओके।
तो उनकी भी टाइटल जो अभी इस इस साल का जो थीम है वो पूरे इसी बेस्ड है, इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है।
ओह! जी, जी।
तो मैं वो भी शेयर करना चाहूँगी कि उनका टाइटल है innovation and technical change and education in the digital age for achieving gender equality and the empowerment of all women and girls.
Okay.
तो ये मिशन है हमारा कमीशन का, तो ये मिशन भी I wish ये सक्सेस हो जाएगा।
वाओ! बिल्कुल। तो मैडम, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है और हम चाहेंगे कि आप जो है दर्शकों के साथ अपने विचार जो है साझा करें प्लीज़।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि हिंदुस्तान में सदा से विमेन एम्पावरमेंट था, बीच में किसी कारण से वो हट गया था, पर अब फिर से हम लोग इस तरफ आगे बढ़ रहे हैं और हमारे यहाँ अंदर इम्बाइब्ड है वो कि महिलाएँ जो हैं वो बहुत श्रेष्ठ हैं। तो इसलिए मैं तो ये मानती हूँ कि मैं भी खुद मानती हूँ कि महिलाएँ जो हैं वो हर फील्ड में काम कर सकती हैं और वो उनका बहुत बड़ा उसके उनकी पेरीफेरी बहुत ज़्यादा है, वो घर को भी संभाल कर और काम कर लेती हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मेरी सभी महिलाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ हैं।
से कम पढ़े लिखे हैं, शिक्षा है, अज्ञानता है, उसके कारण भी महिलाएँ हर जगह दबने की दब के चले हैं। और हमारी परंपरा भी आप लोग देखे होंगे पुराने समय से यही शिक्षा देते आते हैं माँ बाप की आप लड़कियाँ हो, आपको सुन के चलना है, आपको परिवार की बात मान के चलना है। इस तरह की बातें जो संस्कार हम लोगों में जो भरी गई है लड़कियों में, वो संस्कार कहीं न कहीं न कहीं हम सब में अभी भी है। तो हम लोग वो जो सामने वाले हमको दबा रहा है या हमा हमें ये करना ही है करके बहुत दबाव बना रहे, उस चीज़ को भी हम आ, सुन रहे हैं और उन्हीं की बात मान रहे हैं। हमको पता है कि वो गलत है, उसके बाद भी हम अपने संस्कार और परंपरा और रूढ़िवादिता को लेके उनके पीछे चल रहे हैं। तो हमारी कमजोरी है इसमें। मैं तो यही मानती हूँ कि हम सब महिलाओं की कमजोरी है ये पुराने बातों को, संस्कार परंपरा सही अपनी जगह है, हमको मानना है, पर वहाँ जो गलत है, वहाँ पे जो कमजोरी हमारी पुराने संस्कार और परंपरा में, उसको भी छोड़ना है।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपने विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए व्यक्तियों के विचारों को सुना और मैं उम्मीद करती हूँ कि अब आप टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का भरपूर इस्तेमाल करते हुए विभिन्न क्षेत्रों में अपना योगदान जरूर देंगे। धन्यवाद।